जन्पत हाबुर के थाना बहादुर्गर छेतर के एक गाउन निवासी दिव्यां किशोरी के साथ तील लोगों ने सामोही को दुश कर्म किया पिता की तहरीर के अधार पर पुलिस ने मामले में कारवए करते वे तीन आरुपियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर जांच शुरू की और एक आरुपी को गरफ्तार कर लिया हाबुड के आपर पुलिस अधिक शक विनीद भटनागर ने बताए कि पुलिस ने समवार को एक आरुपी को गरफ्तार कर लिया है फरार आरुपियों की तलाश के लिए पुलिस लगातार दबिश दे रही है करवाई की जा रही है इसमें देख विनीद को गिरफ्तार किया गया है और बालिका को चिरिसी परिशन के लिए बेजा गया है विवेचना खनाद्यक्ष महादुर्गर स्वयम कर रहे हैं जल्दिस जल्दी शेश वित्यों को भी गिरफ्तार करके साक्ष के करम में आगे वैदानी कारवाई की जाएगे आपको बता दें कि बावदुकर छेतर के गाउन निवासी दिव्यांग नावालिका के साथ तीन इवकों ने सामोही के दुश कर्म किया बता जा रहे हैं कि पिडिता दिव्यांग नावालिका है जो कि घर के बाहर नल से पानी पी रही थी तब ही गाउं के दो यवक बेटी का मूद दवाकर खर के सामने से एक मकान में ले गए और एक और यवक को बला लिया इसके बाद तीनों ने उसके साथ दुश कर्म किया जट पर इस घिनोनी हरकत को आरुपियों ने इंचाम दिया पिडिता किसी तरह से अपने घर पहुंची और पेरिजनों को मामले सबगत कराया इसके बाद पिडिता के पिडिता थाने पहुंची और तहरी लेकर कारवाई की मांगी पुलिस ने ततकाल मकदमा पंची करते वे तीन आरुपियों के खिलाफ मकदमा दर्च किया और जिनमें से एक को गिरफतार कर ले गया है शेश दो आरुपियों की गिरफतारी के लिए पुलिस लगातार दबिश दे रही है कि अपुलिस कर दो दोगे है झाल झाल